राम राम जी नमस्कार आज मैं बनाने जा रही हूं कद्दू की सब्जी जो है खाने में बहुत इस्वादिश्ट लग दी है और मैं उसको एक दम सिंपल तरीके से बनाऊंगी अब मैं इसको पहले इसको काट लेती हूं अब इसको हम पहले काट लेते हैं लेकिए बड़े भी आते हैं यह चोटा है तो इसे हम आदा किलो के करीब होगा इसको हम चलके सही की पाटेंगे तो जहां से खराब है महां से निकाल देंगे यह मैं ने धोक के साफकर के अच्छी तरीके से रख लिया है और इसके जो ये बीज है वो सब निकाल देंगे अब ये थोड़ा थोड़ा जब ये जगे से वैसा खरासा लग रहा है इसको हम निकाल देंगे क्योंकि हमें छिलका भी साथ में ही डालना है इसके जहां से ये दबास है हां से निकालेंगे इसको वैसे ये मैंने दो तीन दिनों गए फिरिज में लाके रख दिया था मार्केट से टाइम नहीं मिला बनाने का इसके आज बना रही है इसको बस इसका हम चिलका ऐसे रखेंगे तो हम ले लेते हैं ठाली अब इसमें हम पहले काट लेके इसका जो बीच में जो यह है इसमें बीच वगएरा होते हैं इसको निकाल देंगे हम याकीन माने है यह जो सब्जी है जो बनाते हैं धावे वाले और जो उससे भी बहुत ज्यादा सा दित्रूनती है मैं तो अपने तरीके से ही बनावी और आपको भी दिखाऊं भी कैसे बनाती है देखिया है जो बीच थे यह समय ने इंतर से इसके निकाल दिये हैं और इसको मैं चोटे-चोटे टुक्रों में काट लोंगी जैसा सब्जी पारते हैं वैसे इसमें कुछ ऐसा कुछ नहीं है क्योंकि आजकर जो बाहर है बाहर का खाना है पता नहीं कैसे बनाते हैं कौन सा तेल लूज करते हैं कुछ कहां नहीं जा सकता पर जैसा भी आता है अपने घर में बनाएं साधा खाना खाएं वही सबसे अच्छा है कि अब मैंने इसको अच्छे छोटी-छोटी टुक्रों में कायत लिया है और छिलका भी नहीं तारा है छिलके सहीट बनेगा यह क्योंकि बेठा जो होता है कद्दू जो उत्ती सम्ची जो है छिलके सही अच्छी लगती है चलिए अब हम गया स्वम करके कडाही रख लेते हैं कि मैंने कडाही रख लिये और इसको जो मैं बनाऊंगी इसको मस्टर्डोयर में बनाऊंगी सरसो के तेल में यह सबजी जो है सरसो के तेल में अच्छी लगती है तो इसमें मैं डालूंगी क्योंकि यह तेल में ही बनेगी इसमें ना पानी पड़ेगा ना कुछ पड़ेगा तो अच्छा सा तेल डाल लेंगे हम दो बड़े चम्मच और जो यह मैंने काटा है इसे हमें बाद में नेट होना पहले धोपे साफ करके मैंने यह रख लिया है कट लिया है बस इसको ऐसी रहने देंगे अब यह हमारा तेल जो अच्छी तरीके से पक गया है कोई भी सब्जी हो तो उसे ना तेल को पहले पका लेना ज़रूरी है क्योंकि उसकी स्मेल से फिर सब्जी में का जो स्वाद है अगर पकाऊगे नहीं तो बिगर जाएगा तो लिजब के अच्छी तरीके से पकाल हो पहले हां और इसमें डाले गे हम बीना प्याज कर लेहां इसको यह अच्छी भी नहीं लगती इसमें तो परेले न पलबेंगे और अधा चम्मत मेति दाना था इसमें céu पर नेक्षोस ओरी मेति पितावा और है नो दाल पर मेति दाना में रिक मसाले, अब तोुका बेती सीजों प्ynिशाव्या धनिया बीधा crolek, तोड़ा ग्रम मसाला कश्म मीर्च, सारे को डाल देती हूँ इसे कंदी के मैंने गैस कम कर रखती हूँ अगर जादा है बाद में ऐसा लगजा तेल जादा हो गया तो आप निकाल के दूसरी सब्जी में लूच कर सकते हैं उसको निकाल लेना पर सब्जी रहते ही बनेगी और सादी स्टोर बनेगी पोरा भी मेरे इसमें डालना मुझे है नमक एक चमद पोरा नहीं है पोरा पाउम है और इसमें के और दालोंगे मैं यह सौंफ पाउदर सौंफ भी अच्का लगता है इसमें के चमद बढ़के सौंफ डाल दिए सौंफ पाउदर जो होता है बस तो चुनेंगे इतना अब इसको हम ऐसे ही पकाएंगे तो थे बाद में डालेंगे जब यह पक जाएगा अच्छे से ऑब है इसे हम तेर ने ही पकाएंगे अगर हम तेर अब डालेंगे पानि यह दाल जाएगा था ये बिखाव जाएगा आश्चे आए कि कोई तेल नहीं खाता तो आप रिफाइन कोई सा भी डाल सकते हैं अब ये सस्को के तेल में ही अच्छी लगती है चीजे अब इसको हम ढब देते हैं धीरे धीरे पके लाइए अब हम चैक कर लेके इसको उठाके देखें मेरे सब्ची कैसे हुई है इसको 15-20 मिनत हो चुके हैं इसको बीच-बीच में चलाना के दूरी है अब आप हम देखेंगे कि ये गलिया नहीं ये बोरी तरीके से गल गई है फोड़ा और अपा लेंगे दीरे दीरे तोड़ा इसको ऐसे मेस कर देंगे तो कि इसके दो बड़े बड़े कितले हैं वो जादा अच्छी नहीं लगते तो मताला भी समेस्ट चला जाएगा देखें अब यहां दो चीजे और इसमें आड़ करनी है एक तो मैं अब पहले मैंने नमक डाला था इसमें और अब मैं डाल रही हूं इसमें गूर्ट क्योंकि खटा मीखा अच्छा लगता है यह गूर्जो है मैंने थोड़ा छोट छोटे टुक्रों में काज लिया थी गूर्ट तो हैल्दी है ही और जूर नहीं है तो आप चीने भी डाल करते हैं क्योंकि अच्छी करीके से इसमें मिक्स पर देंगे और फिर सबस्टेस को पोड़ेंगे साब आप में अच्छी करीके से इसमें मिल रहा है देखें गुरे ने अपना पानी छोट गिया है और इसके बार हम डालेंगे थोड़ा अच्छा त्वार बनाने के लिए इसमें डालेंगे आधी चम्मच अमचूर पाउडर यह भी बहुत जरूरी है इसमें अच्छी सब्दी आमारी बहुत अच्छी केश्पी बंके परियार हो जाएगी आपको देखने से भी लग रहा होगा एक दम इसमें रमी बदंदी आए अपना देखें अब इसको हम और थोड़ा सा पका लेते हैं इससी यह गूर जो है गूर का पानी जो निकला आए पानी आपको लिए अपना प्सक्राइब बदेखें अब इसको हम ऐसे छोड़ देते हैं थोड़ा हम देखें हम देख लेते हैं दो कि हमारी सब्जी यह तन्यार हो गई है लेकर तेयंग भी अलग छोड़ गया अब इसका कलर ही चैंजर गया है तो क्योंकि हम ने इसमें गूर ड सब्सक्राइब करें, अब यह सब्सक्राइब करें, अब मिस्क्राइब कर लिए देखें, अब यह उपने अच्छी बनके तयार हुई है, जैसे मैंने बना ही है, ऐसे ही आप बना के देखना, बहुत ही टेश्टी लगती है, मैं तो आपको अपने सामने ही, जो भी बना रही हूँ, सब सब करके रिखा रही हूँ, बना रही हूँ, आपको अगर मेरी रेसिपी अच्छी लगती हों, तो पर लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया कीजिए, इसमे धनिया वगएर आपकुछ पड़ेगा कि तो ऐसी अच्छी लगती है, देखिए, सबजी को बनाने में मुझे 20-25 मिनत लगाए, इसको दो से तीन बार आपको चैप करना पड़ेगा, धीरे-धीरे बने दिये, धक के छोड़ देना इसको, और थोड़ा मैश भी कर लेना, इसके टेफ लेना गल जाए तो, पर खाने में बहुत ही टेश्टी लगती है, अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो, तो प्लीड लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया दिये, और एक नही रेसिपी के जाए शिर्णा, नमस्कार.